हेलो दोस्तों मैं Geekman आज आप सब के लिए लेके आया हूँ एक नया लिश्ट टोप 5 बेस्ट लेटोप अंडर 30,000 रूपीज के लिए क्योंकि दोस्तों जब भी हम कोई लेटोप करीने चाहते तो बहुत सारे क्वेशन जो हमारे दिमाग में रहते कि इस प्राइज में कौन सा जो प्रोसेजर मोडल अच्छा रहेगा रेम, ग्राफिक, बेटरी लाइफ, हाडवेर कॉलटी पे बहुत सारे क्वेशन आते और काफे बार तो हम यह भी सर्च करते कि इस प्राइज में सबसे हायर कंफिकेशन वाला लेटोप कौन सा है कहीं अच्छा नहीं है कि मैं लेटोप करें दोर मुझे बात में पता चले कि इस से हायर कंफिकेशन जो मुझे इस प्राइज में मिल सकती है तो इस सारे क्वेशन को ध्यान में रखते जो दोस्तों यहां पे मैंने लिस्ट बनाया है और दोस्तों आपको एक लेटेस्ट और बे दिस्विंशन पे मिल जाएगी या फिर आप क्या कर सकते कि आप मेरी वेबसाइट गीक में डोटिंग पे जाके भी टॉप फाइफ लेटोप अंडर 30,000 की जो है लिस्ट चेक कर सकते हैं क्योंकि वहां पे मैं हर मंतली उस लिस्ट को अपडेट करता रहता हूं प्लस जो है यहां पर यह लेटोप काफी स्टाइलिस एंड प्रीमियम दिखता है क्योंकि यहां पर कंपनी जो है स्क्रेश्पूस टेक्सर दिजाइन फ्रंट में यूज किया है और भाला कि यह तो एक बज़ेट फ्रेंली लेटोप है फिर भी यहां पर बिल कोर्टी में भी काफी इं दे क्योंकि काफी शॉफ्ट एंड कमफर्टेबल है तो बेस पार्ट इस लेटोप का यह है कि यहां पर हमें प्री इंस्टोल्ड विंडोस 10 हो मिल जाता है और यहां पर जो प्रोसेसर लगा है वो है 6 जनेरेशन इंटेल आई 3 जो कि 2 गीगार्स क्लोक स्पीड के साथ आता है लेकिन जो आप यहां पर 16 GB तक जो है रेम अपग्रेग कर सकते हो तो मैं हाइली रिकेमेंट करूंगा यह लेटोप कोले स्टूडेंट और ओफिस यूजर्स के लिए और बात करें आप बैटरी बेकप की तो यहां पर हमें एप्रोक्स जो है सारे 3 गंटे का जो बैटरी गफने के बाद मिलता है अगर आप यहां पर लेनोगानेजर येस लिर्ची सर्फेर यूज चकरते होता थोड़ी सी जो यहां पर आपको ज्यादा बैटरी बेकप मिल जाएगा तो बैटरी बैकप की तो और यहां पे दूसरे connectivity पोट की बात करें तो यहां पे हम एक one USB 3.0 मिल जाता है और one जो है USB 2.0 मिल जाता है और HDMI multi guard reader और RJ45 जो पोट है वो भी जो हमको यहां पे मिल जाता है और यहां पे जो है सारे दूसरे connectivity पोट जो हमें ज़रूद होती एक laptop में वो सब कुछ हमको यहां प 27,000 से 28,000 के बीच में रहती है जिसकी buying link जो आपको नीचे decision पे मिल जाएगी और यह laptop जो है मैं highly office user के लिए recommend करता हूँ क्योंकि यह काफी premium और काफी compact दिखता है और यह सिप अच्छा ही नहीं दिखता लेकिन इसकी build quality भी जो है काफी अच्छी होती है तो यह laptop जो हमारा 6th generation Intel i3 processor के आज साथ आता है जिसकी clock speed 2 GHz है और यह same उपर के laptop की तरह Intel dual core 6006U processor model number के साथ आता है जहाँ पे हमें 4 thread report, hyperthread और 3 MB catches जो देखने को मिल जाता है और यहाँ पे जो हमें 1 TB hard drive मिलती है इस laptop के साथ और 4 GB RAM मिलती है जिसको आप expand कर सकते हो 8 GB तब और यहाँ पे इस laptop के स साथ हमें कोई भी pre install OS नहीं मिलता तो जो आपको खूदी है यहाँ पे Windows इंस्टॉल करना पड़ेगा या तो फिर बाहर मार्केट में से करवाना पड़ेगा और बात करें बैटरी विगप का तो यहाँ पे हमें 4 गंटे तक का जो है बैटरी विगप मिल जाता है फूल चार GP302E जो मेरा थर्ड सेलेक्सान इस लिस्ट में जिसकी प्राइज रूपिस 26,000 से 28,000 की बीच में रहती है जिसकी लोवेज प्राइज प्राइज की लिंग जो आपको निसे डिस्विशन पर मिल जाएगी और बात करें डिजाइन की तो दिखने में लेप्टोप काफी स्ट लेप्टोप में था और यहां पर हमें 4GB DDR4 RAM मिलता है और 1TB जो है hard drive मिलता है लेकिन जो RAM को जो हाफ 16GB तक upgrade कर सकते हैं लेकिन याद रहे दोस्तों यहां पर RAM जो है DDR3 नहीं DDR4 है और सबसे खास बात मुझे जो इस लेप्टोप की लगे एक तो यह DDR4 RAM और दूसरा यहां प लेप्टोप के साथ जो हमें कोई भी operating system नहीं मिलता है तो जो आपको खुदी यहां पर operating system install करवाना पड़ेगा और बात करें बैटरी की तो बैटरी बेकप काफी अच्छा है इस लेप्टोप का यहां पर हमें 4 गंटे का जो है power backup मिल जाता है फूल चार्ज करने पर तो अ लेकिन जो वेब्चेम है इस लेप्टोप का वो मुझे इतना खास लगा नहीं और यहां पर company ने जो है Intel Integrator HD Graphic 520 यूज किया जो डिसेंट सी गेमिंग के लिए आपकी help करेगा और यहां पर सेम वन स्यर ओन साइट वरांटी जो इस लेप्टोप के साथ हमें मिल जाती है त दिस्पले मिल जाता है प्लस यहां पर हमें 7th generation 2.4 GHz APU dealcore A9 processor मिलता है और 6 GB DDR4 RAM भी मिलता है और 1 TB जो है hard drive इस लेप्टोप के साथ हमें मिलता है और यहां पर जो प्रोसेसर मोडल है वो है A99400 जो कि 3 GHz तक turbo boost हो सकता है और दो thread जो एक साथ support करता है और यहां पर हमें प्री इंस्टॉल Windows 10 Home मिल जाता है प्लस यहां पर हमें Microsoft Office 2016 और 15 मंत का जो है make-up security मिल जाता है और बात करें बैटरी वेकप का तो यहां पर हमें 4 गंटे का जो है बैटरी वेकप मिल जाता है अगर आपको एक laptop चाहिए powerful performance के साथ और प्री इंस्टॉल Windows 10 के साथ तो जो है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर लेनोगो एक जो है मेरा फिफ सिलेक्शन इस लिस्ट में और जिसकी प्राइज रूपिस 55,000 से 27,000 के बीच में रहती है और आप किसी भी online shopping site से इसे खरीच सकते है जिसकी lowest price link जो है में आपको decision में मिल जाएगी अगर आप अभी के लिए कोई dedicated graphic processor वाला laptop इस price range में search कर रहे है तो यह वाला जो आपके लिए सबसे best रहेगा यहां पर हमें जो है 2GB AMD Redon R16 M1 M130 graphic processor के साथ आता है प्लस यहां पर जो हमें 8GB RAM भी मिलता है अलाकि graphic processor इतना अच्छा नहीं है लेकिन इस price range में जो हम इस ज़्यादे expect नहीं कर सकते हैं अब medium और low graphic वाले game जो है easily खेल सकते है और यहां पर हमें 244 GHz AMD APU dual core A9 processor मिलता है और processor model है A99400 जो के previous laptop में same ही था और यहां पर हमें 1TB HDG hard drive मिलता है और यहां पर हमें कोई भी pre-install operating system नहीं मिलता है और बात कर बैटरी बेकप की तो यहां पर हमें 4 गंटे का बैटरी लाइफ मिल जाता है और बात करें connectivity तो यहां पर हमें 2 USB 2.0 के पॉर्ट मिलता है एक HDMI, Multicard Reader और 1RG45 का पॉर्ट मिल जाता है लेकिन यहां पर जो हमें कोई भी USB 3.0 पॉर्ट के साथ नहीं मिलता है और webcam भी जो है इस laptop का इतना खास नहीं है और यहां पर हमें dual speaker मिलता है DVD writer मिलता है और बाकी सारे connectivity option जो है आपको यहां पर देखने को मिल जाता है और बाकी सारे Wi-Fi Bluetooth जैसे connectivity option इस laptop के साथ मिल जाता है और यहां पर हमें एक साल का on-site warranty भी मिलता है Dell Inspiron 3467 जो है मेरी next choices list में जिसकी price रूपिज 27,000 जे 29,000 के बीच में रहती है जिसकी buying link जो आपको निची डिस्विसेट में मिल जाएगी और design के मामले में यह सेम है दूसरे Dell की laptop की तरह लेकिन यहां पर जो है screen side different है क्योंकि यहां पर जो हमें 14 inch display मिलती है उसके वरसे laptop काफ जो है hard drive मिलता है और processor model जो है previous laptops की तरह सेम है और यहां पर जो हम RAM को 8GB तक upgrade कर सकते हैं लेकिन इस laptop के साथ जो हमें कोई भी operating system नहीं मिलता लेकिन यहां पर जो है दूसरा variant available जो है Windows 10 के साथ आता है तो आप चाहें तो वह भी खरीच सकते है और बात करें battery backup का तो यहां पर ह यहां में कासी अच्छा battery backup देखने को मिल जाता है क्योंकि screen size जो है दूसरे laptop के compare में यहां पर कम है इस वज़से जो हमें 5 गंटे तक का battery backup देखने को मिल जाता है और यहां पे Intel integrated HD Graphics 520 भी मिलता है प्लस USB 3.0 के 2 port मिलता है 1 HDMI मिलता है और 1 multi car reader और RG45 भी मिलता है और यहां जो हमें HD webcam देखने को मिलता है DVD writer और dual speaker भी इस laptop में देखने को मिल जाता है और यहां पे जो हमें 1 year on-site warranty भी मिलता है और यहां पर इस list में जो मेरी last choice है वो है HP 15 BG 004 AU और इस laptop की price 25,000 से 26,000 के बीच में रहती है लेकिन फिलास जो है इस click card में available है जिसकी link जो आपको नीचे processor में मिल जाएगी और सबसे खास बात इस laptop की है कि यहां पे हमें प्री इंस्टॉल Windows 10 Home मिल जाता है प्लस यहां पे हमें 2 पे 2 GHz का MD APU code को add processor मिलता है जो कि turbo boost हो सकता है 2 5 GHz के साथ और यहां पे हमें 4 GB RAM मिलता है 1 TB जो hard drive मिलती है और AMD Radom RFI inbuilt graphic processor मिलता है और यहां पे इस RAM क को जो हम 16 GB तक जो है upgrade कर सकते है और यहां पे connectivity के लिए हमें USB 3.0, 2 USB 2.0, 1 HDMI, 3 in 1 card reader और एक RG45 port जो है मिल जाता है plus यहां पे हमें HD webcam मिलता है DV Writer और DTS dual speaker मिल जाता है और यहां पे जो हमें 4 गंटे तक का जो है battery backup मिल जाते है इस laptop के साथ और एक साल की जो है on-site warranty मिल जाती ह और टी है लो हासटि